Hello everyone, this is Alex Smith, welcome to Knowledge the Ambition. स्वागत है आपका नॉलेज द ambition के इस सेशन में। तो इस वीडियो में बात करने वाले हैं Himachal Pradesh pre primary schools के बारे में। प्री प्राइमरी स्कूलों में जो है वो शिक्षक भर्ती के लिए एक इंपॉर्टेंट सूचना यहाँ पर निकल कर आई है। तो ये महत्वपूर्ण नोटिफिकेशन मैं आपके साथ यहाँ पर शेयर करने वाला हूँ। सबसे पहले यदि आप चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लें ताकि आने वाले सभी रेगुलर अपडेट जो हैं आप तक रेगुलरली पहुँचते रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन ये है आपकी कि हिमाचल प्रदेश में जो है प्री प्राइमरी स्कूलों में शिक्षक भर्ती के लिए नर्सरी टीचर ट्रेनिंग अनिवार्य करने की तैयारी जो है वो शुरू हो चुकी है। यानी यदि आप बतौर प्राइमरी स्कूलों में जो है वो टीचर्स अपॉइंट होना चाहते हो तो आपके लिए जो है वो एनटीटी अनिवार्य है। National sorry nursery teacher training जो है वो अनिवार्य है। इसकी तैयारी जो है वो सरकार द्वारा की जा रही है। प्रारंभिक शिक्षा निदेशालय ने इस बात प्रस्ताव, इस बात पर जो है वो प्रस्ताव तैयार कर प्रदेश सरकार की मंजूरी के लिए भेजा है। तो जैसे ही ये हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट द्वारा प्रस्ताव पास किया जाता है उसके बाद जो एनटीटी है वो अनिवार्य हो जाएगी प्राइमरी स्कूलों में शिक्षक भर्ती के लिए। सरकार से मंजूरी मिलते ही शिक्षकों की भर्ती को लेकर बीते लंबे समय से चल रहा विवाद जो है वो ख़त्म हो जाएगा। प्रेजेंट टाइम पे बा, बात करूँ तो प्रेजेंट टाइम पे जो है 3840 सरकारी स्कूलों में नर्सरी और केजी की कक्षाएँ चल रही हैं। तो इन्हीं कक्षाओं के लिए टीचर्स की जो भर्ती है, जो स्कूल में, इन स्कूलों में शिक्षकों की भर्ती है, उसके लिए एनटीटी अनिवार्य करने की तैयारी कर रही है सरकार। एनटीटी कर चुकी महिलाएँ जो है वो बीते लंबे समय में उन्हें इन स्कूलों में नियुक्ति देने की मांग कर रही हैं। आंगनवाड़ी वर्कर भी नियुक्ति की मांग को लेकर संघर्षरत हैं। दोनों ही संगठनों की ओर से बीते दिनों विधानसभा के बजट बजट सत्र के दौरान प्रदर्शन भी किए गए थे। इसी बीच प्रारंभिक शिक्षा निदेशालय ने नर्सरी टीचर ट्रेनिंग करने वालों को ही बतौर शिक्षक प्री प्राइमरी कक्षाओं में नियुक्त करने का प्रस्ताव तैयार कर लिया है। तो ये प्रस्ताव जैसे ही सरकार द्वारा पास किया जाएगा वैसे ही एनटीटी कर चुकी महिलाएँ और जो भी सरकार का फैसला रहता है उसके अकॉर्डिंग जो है ये शिक्षक नियुक्त किए जाएंगे। भारत सरकार से मान्यता प्राप्त संस्थानों से एक वर्ष की ट्रेनिंग करने वालों को शिक्षक नियुक्त करने की निदेशालय की सिफारिश है। दस विद्यार्थियों से अधिक संख्या वाले स्कूलों में शिक्षकों की भर्ती करने का प्रस्ताव भी बनाया गया है। इन शिक्षकों के लिए आयु सीमा 18 से 45 वर्ष जो है वो तय की गई है। अब देखना ये होगा कि सरकार निदेशालय के इस प्रस्ताव पर क्या फैसला लेती है। तो अब जो है निदेशालय द्वारा प्रस्ताव तैयार कर दिया गया है, इसके ऊपर अब फैसला सरकार का होगा। सरकार जो भी फैसला लेगी उसी तरह से ही इम्प्लीमेंट किया जाएगा।
इसके साथ ही मई में होने वाली केंद्र सरकार की प्रोजेक्ट अप्रूवल बोर्ड की बैठक में भी इस मामले को लेकर चर्चा होने की संभावना है। तो शिक्षा निदेशालय ने जो है वो NTT अनिवार्य करने के लिए ये प्रस्ताव जारी कर दिया है, जिसमें कि 10 विद्यार्थियों से अधिक संख्या वाले स्कूलों में शिक्षकों की भर्ती का प्रस्ताव भी बनाया गया है। और जैसे ही इसमें जो है सरकार का फैसला आता है, उसी तरह से इसको इम्प्लीमेंट आगे किया जाएगा। तो आगे आने वाले अपडेट्स में जो भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन इसके रिगार्डिंग आती है तो हम उन्हें यहाँ पर डिस्कस करते रहेंगे। आज के सेशन में इतना ही था। आई होप आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने सभी फ्रेंड्स का शेयर जरूर कीजिएगा। और चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए ताकि आने वाले सभी रेगुलर अपडेट जो हैं आप तक रेगुलरली पहुंचते रहें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.